Very welcome to all of you. आप सभी का छत्तीसगढ़ इतिहास की क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। मैं निखिल बाजपेयी आज आप लोगों की पहली क्लास लेने जा रहा हूं। तो एक पहली क्लास लेने जा रहा हूं तो एक बार हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। हम आपको पूरी सीरीज यानी कि छत्तीसगढ़ के एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवियल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री की संपूर्ण सीरीज लेकर के आने वाले हैं। तो बस आपको एक ही काम करना है कि हमारे द्वारा दी जा रही वीडियोस के नोट्स तैयार करते जाना है और इनका बार-बार रिवीजन करते जाना है। आप हमारे द्वारा दी जा रही वीडियोस पे पूरा विश्वास कर सकते हैं क्योंकि बिल्कुल ऑथेंटिक बुक्स के माध्यम से हमने ये वीडियोस को तैयार किया है। शुरुआत करते हैं। मैं निखिल बाजपेयी आज आप लोगों की बिल्कुल पहली क्लास मेंटर्स ज्ञान पे लेने जा रहा हूं। तो हिस्ट्री ऑफ छत्तीसगढ़ या pre historic and historical period के बारे में हम बात करते हैं। जब हम प्रागैतिहासिक काल के बारे में बात करते हैं तो मैं इसकी एक छोटी सी परिभाषा आप लोगों को पहले बतला देना चाहता हूं। प्रागैतिहासिक काल, जिसे प्रस्तर युग या स्टोन एज के नाम से भी जाना जाता है, जिसके कोई लिखित सामग्री उपलब्ध नहीं है। यानी कि कल को अगर आपसे पूछे कि प्रागैतिहासिक काल किसे कहा जाता है तो आप लिख करके आ सकते हैं कि प्रस्तर युग, प्रागैतिहासिक काल या स्टोन एज उस एज, उस पीरियड को कहा जाता है जिस पीरियड की कोई लिखित सामग्री उपलब्ध नहीं थी, या सरल शब्दों में मैं बोलूं तो उस वक्त के लोगों को लिखना नहीं आता था। तो इस काल की जानकारी हमें प्राप्त कैसे होती है? इस काल की जानकारी का मुख्य स्रोत पुरातात्विक स्रोत ही है। अब मैं बताता हूं कि जो प्रागैतिहासिक काल है उन्हें भी तीन या चार खंडों में विभाजित किया गया है। मैं यहाँ पे आप लोगों को बता रहा हूं, जैसा कि लिखा हुआ है, लिपि के विकास के आधार पर छत्तीसगढ़ के इतिहास को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। वो कौन-कौन से भाग हैं? प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। वास्तविकता में प्रागैतिहासिक काल की परिभाषा तो अभी-अभी मैंने बताई, जिसकी कोई लिखित साक्ष्य मौजूद नहीं है। आद्य ऐतिहासिक काल ऐसा कालखंड होता है जिसके लिखित साक्ष्य मौजूद तो हैं पर हम उसे पढ़ नहीं पाते। इसके उदाहरण में आप इंडस वैली सिविलाइजेशन को ले सकते हैं, जिसमें लिखे हुए चीजें तो मौजूद हैं परंतु हम उसे आज तक रीड नहीं कर पाए हैं, उसे समझ नहीं पाए हैं कि वो क्या लिखना चाह रहे हैं। ऐतिहासिक काल वो साक्ष्य होते हैं जिसके हमारे पास में भरपूर लिखित साक्ष्य मौजूद हैं, जैसे रामायण काल, महाभारत काल, वैदिक काल, इनके लिखित साक्ष्य हमारे पास मौजूद हैं। तो प्रागैतिहासिक काल में जो मुख्य जानकारी है वो पुरातात्विक स्रोतों से ही प्राप्त होती है, यानी कि उत्खनन होते हैं, खुदाई होती है और उनसे जो चीज़ें हमें मिलती हैं उनसे हम समझ पाते हैं कि उस कालखंड की दौर कैसा रहा होगा। वैसे इस क्लास को आगे बढ़ाते हैं तो हम अभी प्रागैतिहासिक काल पे ही पहले ध्यान देंगे।
तो जब मैं प्रागैतिहासिक काल की बात करता हूं तो रिट करते हैं अपन, यहाँ के गुफाओं एवं शैल चित्रों के रूप में अपना प्राचीनतम स्मृति का ज्ञान कराती है। यहाँ की गुफाओं में उकेरी गई शैल चित्रों की खोज सबसे पहले इंजीनियर अमरनाथ दत्त 1910 में किया था। ये नाम आप सभी पीएससी और व्यापम वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये नाम है अमरनाथ दत्त ने 1910 में इसका खोज किया था सबसे पहले। ये किस जगह की खोज की थी इंजीनियर अमरनाथ दत्त ने, तो आपको याद रखना है सिंघनपुर की गुफाओं की खोज की गई थी। सिंघनपुर की गुफाओं में लाल रंग के पशुओं और सरीसृपों चिन्हों का रूपांकन है, जिसमें मनुष्य के चित्रों को रेखा रेखा द्वारा खींचकर बनाया गया है। अब इससे ना व्यापम और पीएससी में अनेक प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न तो यह बनता है कि सबसे पहले छत्तीसगढ़ में प्रागैतिहासिक काल की खोज कहाँ की गई? तो आपको याद रखना है कि वो पहली जगह जहां पे छत्तीसगढ़ में प्रागैतिहासिक काल के बारे में हमें मालूम चला वह सिंघनपुर था। किसने किया? अमरनाथ दत्त ने किया। कब किया? 1910 में किया। इससे तीन प्रश्न यहीं पे बन गए, किसने किया, कब किया और किस जगह को किया। साथ ही साथ में एक प्रश्न यह भी पूछा है कि सिंघनपुर की गुफाओं में जो चित्र उकेरे गए हैं, जो आकृतियां उकेरी गई हैं, वह किस रंग की हैं। आप सभी यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने बताया कि सिंघनपुर की गुफाओं में लाल रंग से पशुओं और सरीसृपों के चिन्हों का रूपांकन किया गया है। तो आपको स्पष्ट हो गया कि लाल रंग से इनका रूपांकन किया गया है। जहां तक हम बात करते हैं कि किन किन चित्रों का रूपांकन है, तो हम आदिकाल की बात कर रहे हैं, हम प्रागैतिहासिक काल की बात कर रहे हैं। इस वक्त मनुष्य किन को देखता था? जंगलों में रहता था, पशुओं को देखता था, सरीसृपों को देखता था और स्वयं मनुष्यों को देखता था। तो इन्हीं का चित्रों का अंकन किया गया है। यहाँ पे जो गुफाएं आपको दिखाई गई है, सिंघनपुर की गुफा का ही चित्र दिखलाया गया है। आगे अपन चलते हैं इसके अगली भाग में, तो हम देख रहे हैं कि जो प्रस्तर युग है या स्टोन एज या प्रागैतिहासिक काल है, इसे भी तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पूर्व पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, उत्तर पाषाण युग और नवपाषाण युग। अब आपके मन में यह प्रश्न आएगा कि सर पूर्व पाषाण, मध्य पाषाण, उत्तर पाषाण और नवपाषाण, जिसे हम लोग नियोलिथिक एज भी कहते हैं, आखिरकार ये मैसोलिथिक, नियोलिथिक, ये एजेस में जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये किस बेसिस पे किया गया? क्योंकि इससे भी एक क्वेश्चन पूछता है कि प्रस्तर युग का विभाजन किस आधार पे किया गया है। तो आपको ये याद रखना है विकास की अवस्था के आधार पर, यानी कि कभी हम पत्थरों को उठा करके सीधा किसी जानवर को मारते थे, जानवर घायल होकर के गिर जाता था, हम उसका शिकार कर लेते थे।
मध्य पाषाण काल में ये ये पद्धति विकसित हुई। हमने पत्थर उठा करके मारना नहीं शुरू किया, बल्कि पत्थर से हथियार बनाने शुरू किए। उसे कोई एक नोकीला धारदार शेप शुरू किया। जब उत्तर पाषाण काल आया तो हमने उसमें और विकास किया, हमने उसे तलवार चाकू का रूप देना प्रारंभ किया। और नव पाषाण काल वो समय था जिसमें कहीं ना कहीं हम धातुओं से भी अवगत होने की शुरुआत कर चुके थे। तो हम ये कह सकते हैं कि पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल और नव पाषाण काल किस बेसिस पे है, तो ये विकास की अवस्था के आधार पर विभाजित किया गया है। वैसे मैं पूर्व पाषाण काल के बारे में बतलाऊं तो आप लोगों को अब एक एक करके मैं इनके जितने भी क्षेत्र हैं जो महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि पूछा जा सकता है इनके विभाजन के बारे में। कई बार हमने ये भी पाया है कि सिर्फ इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं कि मध्य पाषाण काल के प्रमुख क्षेत्रों का वर्णन करिए या उत्तर पाषाण काल के बारे में बतलाइए, तो आपको इनके बारे में दो नंबर में पीएससी के मेंस में भी पूछा जा सकता है, या फिर किसी एक क्षेत्र का नाम देकर के व्यापम की परीक्षा में पूछा जा सकता है कि ये किस काल से संबंधित क्षेत्र है। तो हम देखते हैं पूर्व पाषाण काल। रायगढ़ जिले के सिंघनपुर की गुफा बहुत प्रसिद्ध है और शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। इसके छोड़ आप लोग पूर्व पाषाण काल में कुछ और क्षेत्र हैं, क्योंकि देखिए महानदी घाटी, रायगढ़ का सिंघनपुर, काबरा पहाड़, बोतलदा, छापामारा, भंवरखोल, गिद्धा, सोनबसरा, ये सब वो क्षेत्र हैं जो कहीं ना कहीं पूर्व पाषाण काल से जुड़े हुए हैं। मैं मध्य पाषाण काल की बात करता हूं तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है उसके अनुसार रायगढ़ जिले के काबरा पहाड़ की गुफा में लाल रंग के छिपकली, घड़ियाल, कुल्हाड़ी, सांभर आदि के चित्रकारी के अवशेष मिले हैं। तो जब मैं मध्य पाषाण काल की बात करता हूं तो मध्य युग के लंबे फलक, अब मध्य युग की खासियत क्या है, तो मध्य युग में हमें कैसे पहचाने कि यह पूर्व पाषाण काल से हम आगे बढ़ के मध्य युग में प्रवेश कर चुके हैं। तो जब हम मध्य पाषाण काल में आए ना तो हमें औजारों में परिवर्तन दिखा, क्योंकि हमने पहले भी बोला है कि इसमें जो हम फर्क कर रहे हैं वो किस आधार पर, तो विकास की अवस्था के आधार पर है। हम डेवलप होते जा रहे हैं। तो हम जब डेवलप हुए तो हमने अलग तरह के हथियारों का उपयोग शुरू कर दिया। मध्य युग में लंबे फलक, अर्धचंद्राकार, लघु पाषाण औजार रायगढ़ जिले के काबरा पहाड़ में चित्रित शैल शैलाश्रय के निकट प्राप्त हुए। मध्य पाषाण काल के उपकरण अवशेष कहाँ कहाँ मिले हैं? तो क्या हुआ भैया, पहला चीज आप लोग को याद रखना है कि जब मध्य युग में आए तो लंबे फलक, अर्धचंद्राकार, लघु पाषाण औजार मिलने शुरू हुए। कहाँ पे मिले? तो रायगढ़ के काबरा पहाड़ में सबसे ज्यादा हमें प्राप्त हुए। कैसे कैसे टाइप के थे? तो लाल रंग से बनी हुई यहाँ पे छिपकलियां थी, घड़ियाल थे, कुल्हाड़ी था, जैसे कि हमने बात की हथियार मिलेंगे, कुल्हाड़ी मिला, और सांभर आदि के चित्रकारी के अवशेष मिले। और जो हथियार मिले वो फलक, लंबे फलक वाले अर्धचंद्राकार हथियार थे। इसके बाद में कुछ और अगर आप लोगों को क्षेत्र याद करना होगा तो बस्तर जिले के कालीपुर, राजपुर और भातेवाड़ा को भी आप लोग याद कर सकते हैं। उत्तर पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल के लिए बिलासपुर जिले का घनपुर, रायगढ़ जिले की महानदी घाटी प्रसिद्ध है। उत्तर पाषाण काल में अगर हम देखें तो इस, इस समय में जो औजार मिलते थे वो लघुकृत होते थे, यानी कि मध्य पाषाण काल से और भी ज़्यादा एडवांस लघुकृत औजार एवं लंबे फलक, अर्धचंद्राकार फलक महानदी घाटी के औजार हमें प्राप्त होते थे। इसके बाद में हम चलते हैं नवपाषाण काल में। नवपाषाण काल कहीं ना कहीं बहुत अधिक आधुनिक होगा। इस काल की अगर मैं परिभाषा बोलूं या इस काल को अगर मैं आपको समझाऊं तो मैं यह कह सकता हूं इस काल में मानव क्रमिक विकास कर चुका था, या यह कह सकते हैं कि इस काल में मनुष्य ने कृषि कर्म, पशुपालन, गृह निर्माण तथा बर्तनों का निर्माण, इनफ कपास अथवा ऊन जिससे हम कपड़े बनाते हैं, इनका भी कार्य सीख लिया था। यानी कि कह सकते हैं कि कृषि से लेकर के बहुत सारे कार्य जो कि हम आज के समय में देखते हैं, इसे हमें जानकारी हो चुकी थी। इस युग के औजार बलौदा, बालोद जिले के अर्जुनी, राजनांदगांव के चितवा डोंगरी तथा रायगढ़ के, रायगढ़ जिले के टेरम नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। आगे मैं बात करूं तो जो नवपाषाणकालीन साक्ष्य रायगढ़ जिले के टेरम, दुर्ग जिले के अर्जुनी, राजनांदगांव के चितवा डोंगरी, जैसे कि मैंने बताया। यहाँ पे आप लोगों को दो चित्र दिख रही होंगी, जो लेफ्ट हैंड साइड में चित्र बनी हुई है वो बोतलदा केव की है और एक राइट हैंड साइड वाली काबरा पहाड़ की है। आगे अपन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बस देख लेते हैं जो कभी-कभी प्रश्नों में तब्दील होकर के आ जाते हैं। जैसा पूछा जा सकता है, पहला पॉइंट है सबसे लंबी गुफा कौन सी है, तो आपको बताना है कि सबसे लंबी गुफा बोतलदा की गुफा है। सर्वाधिक शैल चित्र कौन सी गुफा में प्राप्त होते हैं? सर्वाधिक शैल चित्र काबरा पहाड़ की गुफाओं से प्राप्त होते हैं। सर्वाधिक जानकारी काबरा पहाड़ की गुफाओं से ही प्राप्त हुई है। प्रागैतिहासिक काल के सर्वाधिक शैल चित्र रायगढ़ जिले में मिले हैं। प्रागैतिहासिक सबसे प्राचीन गुफा कौन सी है? तो जब सबसे प्राचीन की बात करते हैं तो वो सिंघनपुर की गुफा आती है। उसके बाद में हम काबरा पहाड़ की गुफा को कह सकते हैं। छत्तीसगढ़ के शैल चित्रों की खोज सर्वप्रथम कब हुई? तो हमने अभी-अभी शुरुआत में ही पढ़ा कि 1910 में अंग्रेजी इतिहासकार एंडरसन ने इसकी खोज करी और आगे फिर हमारे भारतीय इतिहासकारों ने भी इसे जाना, परखा और पहचाना। नवपाषाणिक अवशेष, नवपाषाणिक अवशेष की सर्वप्रथम जानकारी, आ, ये थोड़ा सा हिडन हो चुका है।